नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के सीएम और आप संयोजक Arvind Kejriwal की याचिका पर Supreme Court में आज सुनवाई होनी है। Kejriwal ने शराब नीति केस में ईडी की गिरफ्तारी और रिमांड पर हाईकोर्ट के 9 अप्रैल के फैसले को चुनौती दी है, जिसमें हाईकोर्ट ने कहा है कि Kejriwal की गिरफ्तारी सही है और ईडी ने पर्याप्त सबूत दिए हैं। बता दें, एक के बाद एक Kejriwal को कोर्ट से झटके पर झटके लग रहे हैं, कोई दलील काम नहीं आ रही है, जिसके बाद Kejriwal के साथ साथ Aam Aadmi Party की टेंशन भी बढ़ती जा रही है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि आज Supreme Court में क्या होने वाला है। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief Dr Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आज क्या होने वाला है Supreme Court में?
देखिए, साइंस क्या सिखाता है हमें कि अगर सारी परिस्थितियां एक जैसी हो तो रिजल्ट एक जैसा होगा। अगर वो दलील निकाल लें तो वही होगा जो हाई कोर्ट में होगा, वही होगा जो Rouse Avenue Court में हुआ। कारण बड़ा ही साफ है कि आप लीगल आर्गुमेंट के बजाय पॉलिटिकल आर्गुमेंट्स दे रहे हैं।
हम्म।
आप साक्ष्य और सबूत के सामने भाषणबाजी कर रहे हैं, तो न्यायालय में इमोशनल पॉलिटिकल बातों के ऊपर तो फैसला होता नहीं है।
हम्म।
न्याय की देवी तो अंधी होती है,
आंखों में पट्टी होती है,
आंखों में पट्टी होती है, वो तो सीधा सीधा जो आप कहेंगे उसके ऊपर काम होगा। आज देखना यह है कि अभिषेक मनु सिंघवी जो Kejriwal के वकील हैं, जिनके बारे में कई सारे पॉलिटिकल एनालिस्ट अब ये कहने लग गए हैं कि ये लगता है कि अभिषेक मनु सिंघवी साहब ने केस को ऐसा खराब कर दिया है, वो कांग्रेस पार्टी के लीडर हैं, Aam Aadmi Party के साथ कोई बहुत बड़ा धोखा हो गया है। ये मैं नहीं कह रहा, बड़े-बड़े चैनलों के ऊपर Aam Aadmi Party के लिए कवर फायर देने वाले लोग, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हमेशा राय रखने वाले लोग, वो उस तरह के लोग कह रहे हैं कि लीगल टीम ने बर्बाद कर दिया Kejriwal को।
हम्म।
तो आज कुछ घंटों के बाद अब सुनवाई शुरू होगी, तो देखना यह है कि अभिषेक मनु सिंघवी से अब, अब अपने पिटारे से वो कौन-कौन से साक्ष्य और कौन-कौन सी दलील, क्या-क्या तर्क वो देते हैं।
हम्म।
अगर तर्क वही है जो अब तक देते आ रहे हैं, क्या तर्क है कि मैं जी एक इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर हूं, तो क्या किया जाए, आरती उतारा जाए? कोर्ट के सामने एक चीफ मिनिस्टर और एक आम आदमी बराबर है।
जी।
इस देश में चीफ मिनिस्टर के लिए कोई अलग कानून और आम आदमी पार्ट, आम आदमी के लिए कोई अलग कानून, ऐसी तो व्यवस्था है नहीं। दूसरी चीज, हमें विक्टिमाइज किया जा रहा है, तो ये कह देने से काम तो चलेगा नहीं, आपको सबूत देने होंगे। सबूत अगर आप ये दे पाते हैं कि भाई कोई घूस नहीं लिया गया, हमने जो कानून जो बनाया वो सरकार का एक ऐसा डिसीजन था कि जिससे दिल्ली की सरकार को, दिल्ली की जनता को फायदे हुए, तब तो कोर्ट ये कहेगा कि नहीं भाई ये सरकार का अधिकार है, अच्छा कानून बनाया।
हम्म।
लेकिन ईडी कहती है कि भाई कानून बनाया ही गया था लूट खसोट मचाने के लिए, ये कानून बनाया गया कार्टेलाइजेशन करने के लिए जो इलीगल है। उस सबूत के खिलाफ आपके पास अगर आर्गुमेंट है तब तो ठीक है, लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट में तो आप ये आर्गुमेंट दिए नहीं। आपने क्या कहा? आपने ये कहा कि भाई ये देखिए हमें ये नहीं किया गया, हमने वो नहीं किया गया। जो अरेस्ट जिसकी चुनौती की जा रही है वो आप समझ लीजिए जो प्रक्रिया है, ईडी ने अपनी तरफ से दिल्ली हाईकोर्ट को अच्छे तरीके से कन्विंस किया कि हम इनके घर गए, इनको सारे सबूत दिखाए, विटनेस बनाया, बकायदा रिटन स्टेटमेंट लिया। जो प्रोसीजर है उसमें जरा सा भी एक छटाक एक परसेंट भी कोई कमी हमने नहीं छोड़ी है। आपने दूसरा क्या चैलेंज किया कि ये जो समन्स भेजे जा रहे थे वो इलीगल है। भाई इलीगल है, आप कैसे, आप कौन होते तय करने वाले?
हम्म।
और आप Supreme Court जा रहे हो। अभी एक महीने पहले फैसला एक आया तमिलनाडु में, ये सैंड माफिया वाला एक केस चल रहा था जिसमें ईडी ने कई सारे चार पांच जिला अधिकारी को, आईएएस ऑफिसर्स को समन भेजा। तो वहां अपने आईएएस अधिकारियों को बचाने के लिए स्टालिन साहब खड़े हो गए, चले गए वो हाई कोर्ट। हाई कोर्ट में इनके फेवर में आया कि भाई समन जो है अभी मत भेजो, आईएएस ऑफिसर्स बच गए।
हम्म।
तो ईडी आ गई Supreme Court और Supreme Court में यह कहा कि देखिए हमने समन भेजा और ये लोग नहीं आए, फिर ये लोग हाई कोर्ट चले गए, हाई कोर्ट के अंदर हमारे खिलाफ फैसला दिया गया, हम एक इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी हैं, हम समन दे रहे हैं, ये लोग नहीं आ रहे तो क्या किया जाए। Supreme Court ने क्या कहा कि ईडी ने समन भेजा है तो आपको उस स्थान पे आना पड़ेगा। अमानतुल्लाह का केस है, जिसमें उसने कहा कि मैं एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हूं, हमको तंग किया जा रहा है। ईडी ने कहा कि चुपचाप, हाईकोर्ट ने कहा कि चुपचाप जाकर के समन्स के ऊपर आप जाकर के वहां अपने आप को प्रस्तुत कीजिए। तो ये तो अलग कानून बना रहे हैं। इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के समन को इलीगल बताने का अधिकार किसी आरोपी को हो ही नहीं सकता। लेकिन आप क्या तर्क दे रहे हो कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, चुनाव की घोषणा कर दी गई है, ये बाकायदा जो है वो कोड ऑफ कंडक्ट लागू कर दिया गया है। भाई कोड ऑफ कंडक्ट लागू कर दिया गया है तो कोई रेप कर दे, कोई बलात्कार कर दे, कोई मर्डर कर दे, वो उस आदमी को नहीं पकड़ा जाएगा चूंकि वो एक नेता है। ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि पुलिस अपना काम नहीं करेगी, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी अपना काम नहीं करेगी। तो ये कुतर्क भी नहीं चलेगा। दिल्ली हाईकोर्ट ने क्या कहा कि भाई आपको तो पहले से मालूम था कि मई से पहले चुनाव होने हैं, आपको पहला समन दिया गया अक्टूबर में, आप क्यों नहीं आए? आप नहीं आए तो ये तो आपने खुद अपने सिर पे मुसीबत मोल ली है। तो कोर्ट में आपको कोई नया दलील ढूंढना पड़ेगा। अगर आप यही बात जाकर के Supreme Court में कहेंगे, जैसा कि मैंने कहा कि साइंटिफिक लॉजिक लगाइए, अगर आप वही दलील जो हाई कोर्ट के अंदर देंगे तो फैसला तो वही आएगा।
तो फैसला तो वही आएगा। तो अगर आज सुनवाई के दौरान Supreme Court में राहत नहीं मिलती है Kejriwal को तो कितनी बड़ी
तो इनको इस्तीफा देना पड़ेगा। अब इनफ भाई, लक्ष्मण रेखा को क्रॉस नहीं किया जा सकता। Supreme Court ने अगर कहा कि भाई गिरफ्तारी भी सही है और समन भी सही है, आपको कोई रिलीफ नहीं मिलने वाला है, तो फिर इसका मतलब यह है कि Arvind Kejriwal के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचेगा, उसको इस्तीफा देना पड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि फिर Supreme Court के फैसले के बाद एलजी साहब का जो लोकस स्टैंडाई है वो मजबूत हो जाएगा और वो फिर चीफ मिनिस्टर से इस्तीफा भी ले सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है Aam Aadmi Party के एमएलए को तलब कर सकते हैं और तलब करके ये कह, कह सकते हैं कि भाई हम आपके मुख्यमंत्री, क्योंकि मुख्यमंत्री दिल्ली में they serve on the pleasure of lieutenant governor. Lieutenant governor को लगेगा कि भाई अब आप इसके लायक नहीं है, आपको बर्खास्त किया जा सकता है, तो Aam Aadmi Party के सामने ये ऑप्शंस दिए जा सकते हैं कि अब आप अपना नया मुख्यमंत्री चूज कर लें, और अगर आप चूज नहीं करेंगे तो we will be force to sack the government.
तो ये सारे ऑप्शंस जो है वो खुल जाएंगे। Kejriwal के खिलाफ जो पूरा मसला है वो दिल्ली हाईकोर्ट ने और इस तरीके से उलझा दिया, क्योंकि दिल्ली हाईकोर्ट ने अपने जजमेंट में साफ-साफ लिख दिया कि जिस तरह के एविडेंस प्रस्तुत किए गए हैं उससे ये बिल्कुल साफ हो रहा है कि घोटाला हुआ और उस घोटाले में Arvind Kejriwal का रोल है, इंडिविजुअल लेवल पे भी और पार्टी के चीफ के भी लेवल पे। कोर्ट ने यह भी कहा कि ये जो मनी ट्रेल है वो ईडी ने अपने इन्वेस्टिगेशन से पूरी तरीके से स्थापित किया है और पैसे जो शराब घोटाले का जो पैसा है वो गोवा भेजा गया। तीसरा जो सबसे ज्यादा Kejriwal के लिए प्रॉब्लमेटिक है, उसमें दिल्ली हाईकोर्ट ने यह तक कह दिया कि ये जो घोटाला किया गया उससे जो कमाई हुई उसकी कमाई में जो पैसा आया उसके यूज में और जो पैसा आया उसको छिपाने में Arvind Kejriwal का अहम रोल है। कैसे आप बचोगे? आप अगर Supreme Court से रिलीफ की बारे में सोच रहे हो तो जो दलीलें, जो फैसला वहां दिल्ली हाई कोर्ट ने दिया उसके खिलाफ आपको साक्ष्य और सबूत पेश करने होंगे। अब ये कह रहे हैं कि भाई हमें अभी सब, अभी तक सबूत नहीं दिया गया, तो कोर्ट तो यही कह रही है ना अभी तक कि भाई उसका जब वक्त आएगा वो दिया जाएगा, ये अभी समय नहीं है, अभी कुछ दिन गुजारो तिहाड़ में, आप तिहाड़ में कुछ दिन रहिए, इन्वेस्टिगेशन पूरा होगा। और साथ ही साथ ये भी कहा कि Kejriwal ने जो डिले किया it is harming other accused also, क्योंकि आपकी वजह से इन्वेस्टिगेशन टलता जा रहा है, लेट होता जा रहा है, जिसका असर सिसोदिया और बाकी लोगों के बेल एप्लीकेशन के ऊपर भी पड़ रहा है।
पड़ रहा है।
अब आप गए हो Supreme Court, Supreme Court में तो राजू साहब खड़े होंगे, वो कहेंगे कि माय लॉर्ड, ManishSisodia को आपने कहा था अपने जजमेंट में, जब आपने उसके बेल को रिजेक्ट किया था कि छह महीने के अंदर आप सब कुछ कर दो, छह महीने से तो यही नहीं आ रहा था, हम कैसे आगे लेकर के जाएं? ये बार बार Kejriwal की जो सबसे बड़ी गलती वो ये हो गई कि आपको समन्स पे समन्स मिलते रहे और आप भागते रहे। ये भागना उस गुनाह को कबूल करने के जैसा हो गया।
जी।
आपको पहला समन मिला था, उसी समय कहते कि चलो भाई मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैंने कोई काम नहीं, गलत काम नहीं किया, मुझको जो करना है करो, जेल में डालना है डाल दो।
तो लोगों की सिंपैथी भी होती, जजेस की भी सिंपैथी होती कि भाई आपको बुलाया, आप इन्वेस्टिगेशन कर लिया, चीफ मिनिस्टर है, कहीं भाग के जाएगा नहीं। लेकिन आपने जो बार बार ये जो खेल खेला, इसी खेला में Kejriwal फंस गए। हमारे हिसाब से अगर दलीलें वही रही, बात वही जो हाईकोर्ट में कही गई अभिषेक मनु सिंघवी के द्वारा, अगर यही दलील Supreme Court में दी जाएगी तो फैसला बिल्कुल वही होगा जो दिल्ली हाई कोर्ट में हुआ है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो Supreme Court में सुनवाई को लेकर Kejriwal तिहाड़ जेल में रात भर सो नहीं पाए हैं, उनकी बेचैनी बढ़ी हुई है। दूसरी तरफ अगर आज Supreme Court से Kejriwal को राहत नहीं मिलती है तो उनकी मुसीबतें बढ़ने वाली है। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।